Hi guys and welcome back to the channel. आज मैं आपको एक और side income का मेथड एक्सप्लेन करूंगी जिसमें आप पर मंथ थर्टी थाउजेंड रुपीज़ तक earn कर सकते हो। ये काम आप अपने घर से बैठे कर सकते हो, आपको कहीं पे भी जाने की ज़रूरत नहीं है और इसे करने के लिए आपको कोई एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नहीं है, which means आप स्कूल स्टूडेंट हो सकते हो, कॉलेज स्टूडेंट हो सकते हो, इवन वर्किंग प्रोफेशनल हो सकते हो जो साइड में फ्रीलांस करना चाहते हैं। इस वीडियो में मैं आपको कुछ प्रूफ्स भी दिखाऊंगी जहां लोग इस मेथड के through thirty thousand per month already earn कर रहे हैं। So let us start with understanding कि ये मेथड है क्या। इस मेथड का नाम है घोस्ट राइटिंग। घोस्ट राइटिंग का मतलब होता है कि आप एक ऐसा कंटेंट पीस या आर्टिकल लिखते हो जिसका क्रेडिट आपको ना मिलके किसी और को मिलता है। ये एग्जाम्पल से समझना थोड़ा आसान होता है। जैसे कि अगर आप लिंक्डइन पे किसी भी क्रिएटर की पोस्ट देखते हो तो आपको ऐसा लग रहा है कि उस क्रिएटर ने वो पोस्ट लिखी है, लेकिन हो सकता है कि वो किसी घोस्ट राइटर ने लिखी हो और क्रिएटर ने सिर्फ उसे पब्लिश किया हो। इसी तरह से जिनकी भी आप ट्विटर पे ट्वीट्स देखते हो, ये ज़रूरी नहीं है कि वो ट्वीट्स उन्होंने खुद लिखी हो, हो सकता है वो एक घोस्ट राइटर ने लिखी हो। इसके और भी कई सारे तरीके होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप ई बुक्स लिख सकते हो किसी और ऑथर के लिए, आप न्यूज़ लेटर्स लिख सकते हो किसी भी बिजनेस या फिर के फाउंडर के लिए, या फिर के आप ब्लॉग पोस्ट पे लिख सकते हो किसी भी बिजनेस या क्रिएटर के लिए। घोस्ट राइटिंग एक परफेक्टली लीगल मेथड है टू earn money. बहुत सारे लोग घोस्ट राइटिंग ऑलरेडी करते हैं। अब यहाँ पे काफी लोगों का एक कंसर्न आता है कि इसके लिए तो एक बहुत बड़ा स्किल रिक्वायर्ड है, which is कि आपको इंग्लिश अच्छी आनी चाहिए, और अगर मेरी इंग्लिश अच्छी नहीं है तो क्या मैं ये काम कर सकता हूँ या नहीं। वेल, ये बात बिल्कुल सच है कि आपकी इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए, लेकिन अगर आपकी इंग्लिश उतनी अच्छी नहीं भी है तो भी कुछ ऐसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड टूल्स आते हैं जिनको यूज करके आप एक अच्छी पोस्ट क्यूरेट कर सकते हो। लेट मी सजेस्ट यू एक ऐसा टूल जो कि बहुत ही इफेक्टिव है, इसका नाम है क्विलबॉट। मैंने कुछ हफ्ते पहले क्विलबॉट के साथ पार्टनर भी किया था एंड जितने भी क्रिएटर्स और राइटर्स के साथ मैंने बात की उनमें से ज्यादातर लोग क्विलबॉट का फ्री या फिर के प्रीमियम मॉडल ऑलरेडी यूज कर रहे हैं। मैं आपको एक एग्जांपल देके शो करती हूँ कि आप इसको कैसे फ्रीली ट्राई कर सकते हो। तो आप क्विलबॉट का को राइटर टूल ओपन करो एंड यहाँ फर्स्ट ड्राफ्ट के ऑप्शन पे क्लिक करके जिस भी टॉपिक के ऊपर आपको पोस्ट लिखनी है उसका नाम मेंशन करो। जैसे मान लो आपने लिखा write a post on ghost writing. ऐसा करने से ये ऑटोमेटिकली आपको एक बढ़िया सा स्टार्ट दे देगा आपकी पोस्ट का। इसके अलावा अगर आप दूसरा वाला फीचर ट्राई करना चाहो जिसका नाम है सजेस्ट आउटलाइन, तो उसके अंदर अगर आप घोस्ट राइटिंग लिखोगे तो ये आपको एक प्रॉपर आउटलाइन बता देगा कि आपकी घोस्ट राइटिंग की पोस्ट में क्या-क्या आना चाहिए। एंड सिर्फ इतना ही नहीं है, इसके राइट साइड पे ये जो बटन गिवन है इस पे क्लिक करके आप और बहुत सारे आइडियाज जनरेट कर सकते हो जिससे कि ये पैराग्राफ्स को कंप्लीट करने की कोशिश करेगा।
सिमिलरली अगर आप ऐड एन एग्जाम्पल पे क्लिक करोगे तो हर पॉइंट का ये एग्जाम्पल भी देगा और अगर आप चाहो तो काउंटर ओपिनियन वाला पॉइंट भी यूज कर सकते हो। उसके कारण आपने जो भी लिखा होगा उसका ऑपोजिट ओपिनियन भी यहाँ पे ये मेंशन करेगा। किसी भी अच्छे राइटर के लिए ना crisp and to the point post लिखनी बहुत ज़रूरी होती है। तो क्विलबॉट के अंदर ही आपको पैराफ्रेज और समराइज के ऑप्शंस दिखाई देते हैं, जिनको यूज करके आप ये दोनों टारगेट्स को अचीव कर सकते हो। और इसी के साथ साथ आपको ग्रामर चेकर भी मिलता है, जिसके कारण अगर आपकी इंग्लिश उतनी अच्छी नहीं भी है तो भी आपके ग्रामर और स्पेलिंग एरर्स को करेक्ट करने में आपकी हेल्प करेगा। तो अगर आप कोई भी पोस्ट लिखना चाहते हो एज अ घोस्ट राइटर, चाहे आप स्टूडेंट हो, कंटेंट राइटर हो, फ्रीलांसर हो या इवन कोई प्रोफेशनल हो, I will highly recommend कि आप क्विलबॉट को ट्राई करो। इसको फ्री में ट्राई करने के लिए जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में ऐड किया है उस पर क्लिक करके आप इसको एक्सेस कर सकते हो। और अगर आपको कभी भी इसका प्रीमियम वर्जन बाय करना हो तो आप मेरा कोड यूज कर सकते हो श्वेता ट्वेंटी, जिससे आपको ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिल जाएगा on its annual premium subscription. तो अब समझ लेते हैं कि इसमें आपका अर्निंग पोटेंशियल कितना है। सबसे पहले मैंने एक यूट्यूबर से बात की थी जिन्होंने बताया कि उनकी जो यूट्यूब की डिस्क्रिप्शन होती है, जैसे आपकी कोई भी वीडियो के नीचे एक डिस्क्रिप्शन लिखी होती है कि ये वीडियो किस बारे में है, ऐसी पंद्रह वीडियोस एक महीने में उनकी डिस्क्रिप्शन लिखने के लिए वो एक पर्सन को थर्टी थाउजेंड रुपीज पे करते हैं पर मंथ। उन्होंने ये भी मेंशन किया था कि जो लोग लिंक्डइन के ऊपर पोस्ट लिखते हैं वो almost twenty thousand rupees charge करते हैं फॉर राइटिंग ट्वेल्व पोस्ट। इसके अलावा मैंने प्रितेश से भी बात की थी जो कि लिंक्डइन के ऊपर काफी एक्टिवली राइटिंग के ऊपर लिखते हैं। उन्होंने ये चीज़ मेंशन की थी कि अगर एक पर्सन अपने पैशन के लिए अच्छे से लिखता है और वो एक पोस्ट पर डे लिखते हैं तो थर्टी पोस्ट एक महीने में लिखने के लिए वो आराम से thirty thousand per month earn कर सकते हैं। इसके अलावा मैंने श्राविका से भी बात की थी जो कि ऑलरेडी लिंक्डइन के लिए बहुत सारे फाउंडर्स के लिए घोस्ट राइटिंग करती हैं एंड उन्होंने ये शेयर किया था कि अगर आप किसी एजेंसी के अंडर ट्रेन हो रहे हो तो शुरू में वो आपको हंड्रेड रुपीज से लेके two hundred rupees पर पोस्ट पे कर सकते हैं। जैसे जैसे आपकी क्वालिटी ऑफ राइटिंग इंप्रूव होती जाती है उसके बाद वो आपको twenty to thirty thousand rupees per month easily pay कर सकते हैं अगर आप कंसिस्टेंटली एक पोस्ट पर डे लिखते रहते हो। तो नेक्स्ट पॉइंट आता है कि आप अपने फर्स्ट क्लाइंट को ढूंढोगे कैसे, जो कि सबसे बड़ा चैलेंज होता है। अब इसके बारे में बहुत सारे ऐसे पोर्टल्स हैं, बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जिनके नाम मैं स्क्रीन पे भी लिस्ट कर रही हूँ, जो बहुत सारे लोग रिकमेंड करते हैं जहां से आप कंटेंट राइटिंग के लिए क्लाइंट्स को ढूंढ सकते हो। लेकिन एक पर्सन जो बिल्कुल स्क्रैच से शुरू कर रहा है उसके लिए ये काम उतना आसान नहीं होता। इन that case मैं आपको कुछ ऐसे सजेशंस देती हूँ जो मुझे इन्हीं घोस्ट राइटर्स और क्रिएटर्स ने शेयर किए थे, जिससे आपको एक बेटर आइडिया लग पाएगा। सबसे पहले तो आपको अपने कंटेंट राइटिंग का एक पोर्टफोलियो बनाना होता है। पोर्टफोलियो बनाने के लिए आप या तो अपनी सोशल मीडिया प्रोफाइल्स जैसे कि ट्विटर या लिंक्डइन के ऊपर रेगुलरली पोस्ट लिखते रह सकते हो एंड आप उसका लिंक शेयर कर सकते हो जब भी आप किसी को रीच आउट करते हो, या दूसरा तरीका होता है एक प्लेटफॉर्म पे लिखना जिसका नाम है मीडियम। आप मीडियम के ऊपर अपनी पोस्ट को लिख के उनके लिंक्स भी अपने क्लाइंट्स के साथ शेयर कर सकते हो। दूसरा सजेशन जो मुझे श्राविका से मिला था वो ये कि कुछ ऐसे व्हाट्सएप कम्युनिटी ग्रुप्स हैं जहां पर ऐसी पोस्ट रेगुलरली आती रहती हैं। उन व्हाट्सएप कम्युनिटी ग्रुप्स के अलावा एक ऐसा स्टार्टअप भी है जो पर्टिकुलरली इस तरह के गिग्स के लिए आपको अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करते हैं। इस स्टार्टअप का नाम है ब्लू लर्न। तो आप चाहो तो उनकी ऐप या फिर के उनकी वेबसाइट पे जाके ऐसी अपॉर्चुनिटीज को चेक कर सकते हो। थर्ड पॉइंट भी श्राविका ने ही मेंशन किया था, which is कि बहुत सारी ऐसी एजेंसीज हैं, अगर आप लिंक्डइन पे जाके पर्सनल ब्रांडिंग एजेंसीज नाम टाइप करोगे तो आपको बहुत सी ऐसी एजेंसीज मिल जाएंगी जो ऐसे लोगों को ट्रेन करती हैं जो घोस्ट राइटिंग करना चाहते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको ये भी ध्यान रखना होता है कि कोई भी एजेंसी आपको बिना प्रायर पोर्टफोलियो के हायर नहीं करेगी, इसलिए आपको पहले अपना पोर्टफोलियो बनाना है एंड उसके बाद उस एजेंसी को रीच आउट करके अपना काम शेयर करना है ताकि वो आपको ट्रेनिंग के लिए एक्सेप्ट करें। फोर्थ मेथड होता है Freelancers को रीच करना। जैसे कि श्राविका एक घोस्ट राइटर है एंड वो एक फ्रीलांसर भी हैं, तो आप चाहो तो उनके अंडर भी काम कर सकते हो। जब आप ऐसे किसी भी फ्रीलांसर के अंडर काम करते हो, वो शुरू में आपको पर मंथ टू से थ्री थाउजेंड रुपीज पे करते हैं क्योंकि वो आपको साथ-साथ में सिखाते भी हैं। लेकिन अगर आपका काम अच्छा होता जाता है then आपका side income ten to twenty thousand easily हो सकता है पर मंथ। श्राविका ने यहाँ पे ये भी मेंशन किया है कि वो खुद भी ऐसे लोगों को ढूंढ रहे हैं जिनको वो ट्रेन कर पाए, तो अगर आप चाहते हो तो आप श्राविका को रीच आउट भी कर सकते हो। मैं प्रितेश और श्राविका दोनों की लिंक्डइन आईडीज डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगी। नेक्स्ट पॉइंट प्रितेश ने मेंशन किया था कि अगर आप कंटेंट क्रिएटर्स के लिए घोस्ट राइटिंग करना चाहते हो, जैसे मान लो ट्विटर पे या लिंक्डइन पे, इन that case आपको उनके कंटेंट के साथ एंगेज करना चाहिए, which means उनकी पोस्ट पे आप कमेंट करो या फिर कि उनको शेयर करो। आप जितना उनके साथ एंगेज करोगे उतना आपके चांसेस बढ़ेंगे of getting them on board as your first client. So इस पूरे मेथड को बोलते हैं घोस्ट राइटिंग। अगर इसके अलावा आपके दिमाग में कोई भी और क्वेश्चन आता है as to how to earn from ghost writing, तो आप या तो श्राविका या प्रितेश को रीच आउट कर सकते हो या फिर कि आप कमेंट्स में भी वो ऐड कर सकते हो। I will definitely try to help you out. अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगती है एंड ऐसे आप और मेथड्स जानना चाहते हो as to how to earn side income या do a side hustle, then just let me know in the comments by typing yes so that I keep making more of these videos. Thank you so much for watching this guys and all the very best.